नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास xiaomi 11i या फिर 11i hyper charge कोई भी मॉडल है तो यहाँ पे आप आइकन का स्टाइल चेंज कैसे कर सकते हैं। तो फ़ोन में आपका जो आइकन बाय डिफ़ॉल्ट आपको देखने को मिलता है तो इस टाइप का देखने को मिलता है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं, स्टाइलिश बनाना चाहते हैं तो थीम वाले सेक्शन पे क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आइकन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप आइकन पे से भी जाके ले सकते हैं। अगर आइकन पे से जाके नहीं लेना है तो आप थीम पे जाएंगे और जो थीम आपको पसंद आ रही है, जिस थीम के आइकन आपको पसंद आ रहे हैं वो आप लगा सकते हैं। वैसे तो मैंने बता दिया कि वहाँ से भी ले सकते हैं, बाकी यहाँ पे आप सिलेक्ट करके देख लेंगे। मान लो ये वाले आइकन का स्टाइल आपको पसंद आ रहा है तो इसको कैसे लगाना है अभी बताती हूँ मैं आपको। ये रहा ना, थोड़ा सा अलग है,
कितना लगेगा माउस ही मिलेगा जल्दी होगा। नहीं लैपटॉप से ही काम किया है। मेरा काम तो उसको दिए कितना दिन हो गया यार, ये तो पहला काम है बैंकिंग का।
ये वाला अप्लाई करते हैं, आइकन का स्टाइल समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे फ्री पे क्लिक कर देंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा
नहीं और भी कुछ हो रहा था याद कर।
और वेट कर लेंगे। अब डाउनलोड होने के बाद इन सभी को बंद कर देंगे, सिर्फ आइकन पे क्लिक करेंगे और अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। तो ये सिर्फ आइकन पे अप्लाई होगा, बाकी जगह नहीं होगा। अप्लाई हो चुका है और बैक कर देंगे। तो देख सकते हैं आपका वॉलपेपर चेंज नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे जो आइकन का स्टाइल है ये बिल्कुल चेंज हो गया है। और अगर आपको आइकन का स्टाइल डिफ़ॉल्ट करना है तो आप जाके ना यहाँ पे डिफ़ॉल्ट थीम लगा लेंगे। थीम पे जाएंगे और थीम पे जाने के बाद प्रोफाइल पे क्लिक करके थीम पे जाके अपनी थीम चूज़ कर लेंगे डिफ़ॉल्ट वाली। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।